नमस्कार, मैं गौरव आप सभी का आपके अपने चैनल जी गुरुकुल में स्वागत करता हूं। और आज हम डिस्कस करेंगे कैलकुलस का second most important topic, that is limit of a function. ठीक है, फर्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है कैलकुलस का, that is function. ठीक है, वो हमने ऑलरेडी कवर कर रखा है। ठीक है, हमने आपको अच्छे तरीके से फंक्शन बता रखा है। ठीक है, कि भाई फंक्शन क्या होता है। ठीक है, फंक्शन क्या होता है, फंक्शन को हमने आपको डिफरेंट डिफरेंट वेज के थ्रू समझा रखा है। डोमेन क्या होता है, ठीक है, रेंज क्या होता है, some important real function, some important standard function हमने आपको ऑलरेडी बता रखा है। ठीक है, ऑपरेशंस ऑन फंक्शंस वो भी हमने आपको बता रखा है। इवन फंक्शन क्या होता है, ऑड फंक्शन क्या होता है, ये सब हमने आपको ऑलरेडी बता रखा है। ठीक है, तो हम लोग Limit Of A Function तो करेंगे। आज के क्लास का हमारा मेजर टारगेट है कि भैया आज हमने Limit Of A Function अच्छे तरीके से समझ लेना है। ठीक है, लेकिन Limit Of A Function समझने से पहले हमको एक बार फंक्शन को रिकॉल करना होगा। ठीक है, कम से कम कुछ पॉइंट्स, बेसिक चीजों को रिकॉल करना होगा। ठीक है, हम लोग कंप्लीट फंक्शन डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है, लेकिन कुछ चीजों को रिकॉल करना होगा हमने। ठीक है, तभी आपको बेहतर तरीके से, ठीक है, तभी आपको बेहतर तरीके से लिमिट समझ आएगा। ठीक है, देखिए Limit Of A Function, ठीक है, Limit Of A Function यानी फंक्शन का लिमिट है कि नहीं, फंक्शन का लिमिट। तो जब तक आप फंक्शन नहीं समझोगे तब तक आपको Limit Of A Function नहीं समझ आएगा। आ रही बात समझ? That is why हम लोग सबसे पहले थोड़ा फंक्शन देख लेते हैं एंड फंक्शन के अलावा हम लोग थोड़ा डोमेन डिस्कस कर लेते हैं, थोड़ा हम लोग रेंज डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, और डोमेन और रेंज और फंक्शन के थ्रू हम लोग जो है Limit Of A Function समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, यहां तक चलिए सबसे पहले फंक्शन, सबसे पहले क्या, फंक्शन। ठीक है, तो देखिए फंक्शन का सिंपल सा लॉजिक है, हमने आपको डिफरेंट डिफरेंट वेज के थ्रू फंक्शन बता रखा है। ठीक है, लेकिन अभी हम लोग केवल शॉर्ट में एक बार रिकॉल करेंगे फंक्शन को। ठीक है, तो भैया फंक्शन क्या होता है सिंपल तरीके से, तो फंक्शन एक मशीन होता है। सिंपल फंक्शन क्या होता है, तो एक मशीन होता है, सिंपल सी बात है, फंक्शन is a machine. ठीक है, जो क्या प्रोवाइड करता है, तो जो एक आउटपुट प्रोवाइड करता है आपको। ठीक है, तो function is a machine that gives a unique output, ठीक है, to each and every different input. ठीक है, फंक्शन क्या होता है, एक मशीन होता है, ठीक है, जो हर एक वैलिड इनपुट पर, सुनिएगा ध्यान से, वैलिड इनपुट पर हमको क्या प्रोवाइड करता है, आउटपुट प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो सिंपल तरीके से आप ऐसे बोल सकते हो कि भैया फंक्शन क्या होता है, तो फंक्शन एक मशीन होता है, ठीक है, जो हर एक वैलिड इनपुट पर, सुनिएगा ध्यान से, हम यहाँ पे एक शब्द का यूज कर रहे हैं, that is valid input. ठीक है, तो हर एक वैलिड इनपुट पर आपको एक आउटपुट क्या करता है, प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो उम्मीद आपको फंक्शन याद आ गया होगा, फंक्शन रिकॉल हो गया होगा। फंक्शन Is a machine that gives a unique output to each and every different input, ठीक है। अच्छा, जो इनपुट होता है यानी जो वैल्यू हम लोग पुट करते हैं, ठीक है, जो जो वैल्यू हम लोग डालते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं डोमेन, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डोमेन, ठीक है। तो डोमेन का सिंपल सा मतलब होता है, क्या होता है भैया डोमेन का, तो डोमेन यानी all possible input, all possible input for which the function get defined, हर एक वो वैल्यू जिस पर फंक्शन डिफाइंड हो जाए, ठीक है। All possible input, simple, all possible input for which the function get defined, उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे भैया डोमेन। जो निकल के आएगा, ठीक है, जो आपको प्राप्त होगा, दैट इज रेंज, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, जो आउटपुट होगा उसको बोलेंगे रेंज, जो इनपुट होगा उसको बोलेंगे डोमेन। एकदम क्लियर हो गया ना। फंक्शन तो याद रखिएगा, फंक्शन एक मशीन होता है, ठीक है, that gives a unique output to each and every different input. Input यानी डोमेन, आउटपुट यानी रेंज, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया ना। अच्छा, अब रिप्रेजेंट कैसे करते हैं फंक्शन को, थोड़ा ये भी देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए, हमने आपको बता रखा है वेरिएबल्स के बारे में, ठीक है, वेरिएबल्स के बारे में हमने आपको बता रखा है, ठीक है। हमने आपको बताया है कि भैया दो तरह के वेरिएबल्स होते हैं, एक होता है डिपेंडेंट वेरिएबल, दूसरा होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल। कौन कौन सा भैया, तो एक होता है डिपेंडेंट वेरिएबल, दूसरा होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल। दो तरह के वेरिएबल्स होते हैं, ठीक है। अच्छा, कौन कौन सा होता है भैया, तो हमने आपको बता रखा है डिपेंडेंट वेरिएबल यानी y, डिपेंडेंट वेरिएबल यानी क्या चीज y, और इंडिपेंडेंट वेरिएबल यानी x, ठीक है। डिपेंडेंट वेरिएबल यानी y, इंडिपेंडेंट वेरिएबल यानी x, ठीक है। अच्छा, आपको अच्छे तरीके से पता है, क्या पता है कि y जो है वो क्या करेगा, डिपेंड करेगा किस पर, x पर। तो यहां पे लिख दो कि भैया y depends upon x, यहां तक हो गई बात। अच्छा, इसको हम लोग मैथमेटिकली कैसे लिखते हैं या इसको हम लोग सिंबॉलिकली कैसे लिखते हैं, तो हमने आपको बता रखा है कि भैया y is equal to f of x, y is equal to f of x। तो ये क्या इंडिकेट कर रहा है, ये इंडिकेट कर रहा है भैया कि y जो है वो x पर डिपेंड कर रहा है, y depends upon x यानी y equal to f of x, ठीक है। अच्छा, मान लो यहाँ पे f of x is equal to कुछ ना कुछ गिवन है, सपोज कर लो यहाँ पे x square minus nine upon x minus three given है, मान लेते हैं, ठीक है। तो यहां तक तो क्या हो गया, यहां तक तो केवल एक ही मतलब निकल के आ रहा है भैया कि y depends upon x, ठीक है। अच्छा, अब ये एक्सप्रेशन क्या इंडिकेट कर रहा है, है ना, यहाँ पे आपने देखा होगा कि कोई भी फंक्शन मिलता है तो f of x equal to कुछ ना कुछ एक्सप्रेशन दिया होता है, है ना। तो ये एक्सप्रेशन क्या इंडिकेट करता है, तो ये एक्सप्रेशन इंडिकेट करता है कि भैया ये तो आपने बता दिया कि भैया y जो है वो डिपेंड कर रहा है x पर, लेकिन ये एक्सप्रेशन बताता है कि ठीक है डिपेंड कर रहा है, लेकिन किस प्रकार से डिपेंड कर रहा है, यानी how y depends upon x। समझिएगा ध्यान से, यानी यहाँ पे यानी f of x is equal to जो भी एक्सप्रेशन दिया होता है, फिर से f of x equal to जो भी एक्सप्रेशन दिया होता है वो इंडिकेट करता है, क्या इंडिकेट करता है कि भैया किस प्रकार से how y depends upon x, ठीक है, क्यों नॉट क्यों, किस प्रकार से y जो है वो डिपेंड करता है x पर, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया ना। फंक्शन फिर से एक बार देख लेते हैं। फंक्शन एक machine that gives a unique output to each and every different input. जो पॉसिबल इनपुट होगा, जो वैलिड इनपुट होगा बोलेंगे डोमेन, जो निकल के आएगा यानी जो आउटपुट होगा बोलेंगे रेंज, ठीक है। किस प्रकार से रिप्रेजेंट करते हैं ये भी समझ आ गया, ठीक है। और यहाँ पे जो एक्सप्रेशन दिया होता है, ये एक्सप्रेशन क्या इंडिकेट करता है कि भैया y जो है वो x पर किस प्रकार से डिपेंड करता है, ठीक है। उम्मीद है आपको यहां तक तो अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा, ठीक है। अच्छा, फिर हमने आपको फंक्शन में, ठीक है, हमने आपको फंक्शन में बताया था कि डोमेन किस प्रकार से कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है, ये भी हमने आपको बता रखा है, ठीक है। तो डोमेन का डेफिनेशन एक बार फिर से रिपीट करते हैं, सुनिएगा ध्यान से। डोमेन क्या है भैया, तो हर एक वो वैल्यू जिस पर फंक्शन डिफाइंड हो, ठीक है, हर एक वो वैल्यू जिस पर फंक्शन डिफाइंड हो, ठीक है ना। चलिए हम क्या करते हैं, इस डोमेन वाले कॉन्सेप्ट को हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, ठीक है। देखिए हमारा मेजर टारगेट है, हमारा मेजर टारगेट क्या है कि भैया हमने तो लिमिट समझना है, हमने Limit Of A Function समझना है, ठीक है। लेकिन इसके लिए हमने आपको क्या बोला कि भैया इसके लिए यानी Limit Of A Function के लिए आपको फंक्शन का नॉलेज होना जरूरी है, कंपलसरी है। दैट इज वाई अभी हम लोग फंक्शन डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, तो भैया डोमेन और रेंज। डोमेन और रेंज तो हमने समझ लिया कि भैया जो पॉसिबल इनपुट होता है उसको बोलते हैं डोमेन, और जो निकल के आता है उसको बोलते हैं रेंज। लेकिन डोमेन निकालते कैसे हैं एक बार इसको देख लेते हैं, ठीक है। चलिए मान लेते हैं कि हमारे पास एक फंक्शन गिवन है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आपके पास क्या आ गया, एक फंक्शन आ गया, ठीक है ना, एकदम क्लियर है ना। अब देखो, ठीक है, ये फंक्शन है, तो ये एफ ऑफ एक्स क्या इंडिकेट कर रहा है, एफ ऑफ एक्स इंडिकेट कर रहा है कि भैया y जो है वो डिपेंड कर रहा है x पर, ठीक है, ये इंडिकेट कर रहा है यानी y डिपेंड्स अपॉन x, ठीक है। अच्छा, ये एक्सप्रेशन क्या इंडिकेट कर रहा है, तो ये एक्सप्रेशन इंडिकेट कर रहा है कि how y depends upon x। आ रही बात समझना, how y depends upon x, ठीक है, यहां तक तो उम्मीद है क्लियर है, ठीक है। अभी हमने क्या बोला कि अभी हमने भैया डोमेन सीखना पड़ेगा, ठीक है, हमने आपको सारी चीजें बता रखी हैं, लेकिन हम लोग एक बार देख लेते हैं कि भैया डोमेन को कैलकुलेट कैसे करते हैं, ठीक है, डोमेन को कैलकुलेट कैसे करते हैं, ठीक है। तो समझिएगा यहाँ पे f of x is equal to कितना दिया था, तो दिया है भैया x square minus nine upon x minus three, ठीक है। देख लो यहाँ पे ये जो एक्सप्रेशन है, यहाँ जो फंक्शन है एक बार देख लो, ठीक है, x square minus nine upon x minus three, ठीक है, यहां तक। अभी देखो डोमेन का मतलब क्या होता है कि हर एक वो वैल्यू, हर एक वो वैल्यू जिस पर फंक्शन डिफाइंड हो जाए। तो अगर आप यहाँ पे x की वैल्यू थ्री रखते हो, समझना ध्यान से, अगर आप x की वैल्यू, अगर आप क्या रखते हो, तीन रखते हो, थ्री रखते हो, तो देखो क्या हो जाएगा, तब जो फंक्शन है आपका ये जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे आ जाएगा, यानी ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ जाएगा। ठीक है, आप सिंपल समझो क्योंकि हमने अभी तक आपको इनडिटर्मिनेंट फॉर्म नहीं बताया है। ठीक है, वो हम लोग कुछ मिनट्स के बाद डिस्कस करेंगे। ठीक है, लेकिन अभी आप समझ लो सिंपल कि if we put x is equal to zero, not zero three, if you put x is equal to three, अगर हम लोग x की वैल्यू थ्री पुट करते हैं, देन ये जो फंक्शन है आपका, then the function get undefined. Simple आप ऐसे समझो कि अगर हम लोग क्या करते हैं, अगर हम लोग x की वैल्यू थ्री पुट करते हैं, देन ये जो फंक्शन है वो अनडिफाइंड हो जाएगा। आगे बात समझ आ गई ना? अच्छा देखो कैसे, तो आपने बेसिक रूल्स पढ़ा होगा, हमने आपको ऑलरेडी बता भी रखा होगा कि भैया रेशनल नंबर या रेशनल फ्रैक्शन क्या होता है। सिंपल कि भैया नीचे में जीरो नहीं आना चाहिए, denominator can't be zero, denominator zero नहीं आना चाहिए। लेकिन यहाँ पे अगर हम लोग थ्री पुट करते हैं तो भैया यहाँ पे डेनोमिनेटर जो है यहाँ पे तो जीरो आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप थ्री नहीं ले सकते, यहाँ पे आप x की वैल्यू थ्री नहीं ले सकते, लेकिन थ्री के अलावा आप सारे नंबर ले सकते हो। ठीक है, तो डोमेन क्या हुआ यहाँ पे, तो डोमेन हुआ r माइनस थ्री। डोमेन यहाँ पे क्या हुआ, तो r माइनस थ्री, यानी यानी क्या, यानी आपने सारे नंबर ले लेना है, यानी हर एक x की वैल्यू आप ले सकते हो, आप कोई भी वैल्यू ले सकते हो x की, लेकिन तीन नहीं ले सकते। You can take all real number except three, क्योंकि if you take three then the function get undefined, function undefined हो जा रहा है, that is why you can't take three. यहां तक क्लियर हो गया। अच्छा, तो थ्री तो हम लोग नहीं ले सकते, है ना, हम लोग तो थ्री नहीं ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि थ्री पर फंक्शन जो है वो क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड हो जाएगा। ठीक है ना, तो ये जो फंक्शन है डिफाइंड है फॉर ऑल एक्स, ये जो फंक्शन है डिफाइंड है for all x except at x is equal to three. ठीक है ना, यानी इसका डोमेन, इस फंक्शन का डोमेन कितना निकल गया, तो r minus three, r minus three. तो ये क्या हो गया इसका, तो यहाँ पे लिख देते हैं डोमेन। और डोमेन का डेफिनेशन तो आपको याद हो गया होगा कि हर एक वो पॉसिबल वैल्यू जिस पर फंक्शन डिफाइंड हो जाए। ठीक है ना, चलिए यहां तक क्लियर हो गया। अब तीन तो आप ले नहीं सकते, है ना, तीन तो आप ले नहीं सकते, लेकिन आप तीन के क्लोज तो वैल्यू ले सकते हो ना, तीन के क्लोज वैल्यू आप तो ले सकते हो। आ रही बात समझ में? अब क्लोज का मतलब क्या हुआ, तो क्लोज आप लेफ्ट से भी क्लोज ले सकते हो, राइट से भी क्लोज ले सकते हो। समझिएगा ध्यान से, वी कांट टेक थ्री, हम लोग तीन तो ले नहीं सकते हैं, बट हम लोग तीन के क्लोज वैल्यूज ले सकते हैं, तीन के क्लोज वैल्यू हम लोग ले सकते हैं। आ रही बात समझना। अच्छा, अब क्लोज का मतलब क्या हुआ भैया, है ना, यहाँ पे एक टर्म आ गया क्लोज। अब क्लोज का मतलब क्या हुआ, तो क्लोज के लिए ठीक है आपको एक सिंबल की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, वो देखो सिंबल क्या है, वो सिंबल है एरो का। ठीक है, तो ये एरो का सिंबल आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, ये सिंबल क्या इंडिकेट करता है, ये सिंबल इंडिकेट करता है टेंड्स टू को।
ठीक है, टेंड्स टू को, या आप ऐसे बोलो कि ये जो सिंबल होता है इंडिकेट करता है क्लोज टू को, ठीक है, क्लोज टू को, या आप ऐसे बोलो कि ये जो सिंबल है इंडिकेट करता है अप्रोचेज टू को, ठीक है, क्लोज टू बोलो, टेंड्स टू बोलो या अप्रोचेज टू बोलो, यानी ये जो सिंबल है ये सिंबल किसको इंडिकेट करता है, टेंड्स टू को इंडिकेट करता है, ठीक है। मान लो कि यहां पे हमने लिख दिया टेंड्स टू थ्री, ठीक है, टेंड्स टू थ्री, तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पे हमने जो है x की जो वैल्यू है, समझिएगा ध्यान से, यहाँ पे जो x की वैल्यू है हमने तीन नहीं ली, लेकिन तीन के काफी क्लोज ली। समझिएगा ध्यान से, यहाँ पे हमने x की वैल्यू जो है तीन नहीं ली, लेकिन तीन के काफी क्लोज ली, ठीक है ना, एकदम क्लियर है ना। अच्छा, अब आपको एक दो सिंबल और मिलेगा, जैसे कैसे भैया, तो ये देखो x tends to three minus, आपको इस तरह का भी सिंबल मिलेगा। तो इसका मतलब तो आपने समझ लिया कि भैया टेंड्स टू थ्री यानी क्लोज टू थ्री, यानी x की जो वैल्यू होगी वो काफी क्लोज है। किसके क्लोज है भैया, तो तीन के क्लोज है, लेकिन यहां पे क्या लग गया, माइनस, यहां पे क्या लग गया, माइनस। तो इसका मतलब ये हुआ कि टेंड्स टू थ्री तो ठीक है, यानी थ्री की थ्री के काफी क्लोज है वैल्यू, वो तो ठीक है, लेकिन किधर से, तो फ्रॉम लेफ्ट, ठीक है, यानी x tends to three minus का मतलब ये हुआ कि x tends to three, इसका मतलब ये हुआ थ्री माइनस का मतलब ये हुआ कि x की जो वैल्यू है वो तीन के काफी करीब है, लेकिन किधर से, तो भैया फ्रॉम लेफ्ट, ठीक है, कहां से, तो फ्रॉम लेफ्ट। तो इसको हम लोग कैसे पढ़ेंगे, इसको हम लोग पढ़ेंगे x tends to three from left, ठीक है, यानी तीन से कम आपको नंबर यहां पे लेने हैं, लेकिन काफी क्लोज, जैसे 2.9 हो गया है ना, 2.99 हो गया, ठीक है, 2.999 हो गया, तो इस प्रकार के नंबर्स आप ले सकते हो, ठीक है ना, एकदम क्लियर हो गया ना। अच्छा, अब जब आप लेफ्ट से लोगे तो ऑब्वियसली कि भाई राइट से लोगे, है ना, तो राइट से कैसे होगा, तो simple x tends to three plus, x tends to क्या चाहिए भैया, थ्री प्लस। तो यहां भी क्या हुआ इसका मतलब, तो x की जो वैल्यू है वो थ्री नहीं है, थ्री के काफी क्लोज है, काफी क्लोज है, लेकिन किधर, किधर से भैया, तो प्लस आ गया यानी राइट से, प्लस आ गया यानी क्या चाहिए, राइट से। तो इसका मतलब क्या हुआ, यानी x tends to थ्री, समझिएगा ध्यान से, x tends to थ्री, लेकिन किधर से, किधर से भैया, तो from right, from right. Clear है ना, एकदम अच्छे तरीके से क्लियर हो गया ना। फिर से देख लीजिए, ये सिंबल अगर आपको मिल जाता है इस तरह का सिंबल, यानी टेंड्स टू या क्लोज टू या अप्रोचेज टू, ठीक है, अगर आपको माइनस दिख जाता है, ठीक है, tends to minus three minus, इसका मतलब क्या हुआ कि भैया लेफ्ट से, तीन के काफी क्लोज है, लेकिन किधर से, लेफ्ट से, यानी तीन से कम वैल्यूज आपको लेनी है, लेकिन क्लोज लेनी है। X tends to three plus दिख जाए तो इसका मतलब आपको क्या करना है भैया, आपको वैल्यू लेनी है, तीन के काफी करीब वैल्यू लेनी है, क्लोज वैल्यू लेनी है, लेकिन तीन से ज्यादा लेना है, ठीक है। इसमें क्या करना है, आपको तीन से कम लेना है, ठीक है, क्योंकि लेफ्ट है।
इसमें क्या करना है आपको, तीन से आपको ज्यादा वैल्यू लेना है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको यहां तक तो अच्छे तरीके से आइडिया लग गया होगा। ये सिंबल याद रखिएगा, ये सिंबल हर बार यूज होने वाला है, ठीक है। टेंड्स टू का सिंबल यानी एरो का सिंबल जो है ये किसको इंडिकेट करेगा, टेंड्स टू को, क्लोज टू को या अप्रोचेस टू का, तीनों का मतलब सेम है, ठीक है। यहां तक उम्मीद है आपको अच्छे तरीके से आइडिया लग गया होगा, ठीक है ना, एकदम क्लियर है। देखो अभी तक हमने क्या क्या बताया आपको, अभी तक हमने सबसे पहले फंक्शन डिस्कस किया कि भैया फंक्शन क्या होता है, तो एक मशीन होता है जो एक आउटपुट प्रोवाइड करता है for each and every valid input. जो इनपुट होता है बोलते हैं डोमेन, जो आउटपुट होता है बोलते हैं रेंज, ठीक है। ये सिंबल हो गया आपका यूलर सिंबल, है ना, आप मैथमेटिकली इस प्रकार से रिप्रेजेंट करते हो सिंबल को। और ये जो एक्सप्रेशन होता है ये क्या इंडिकेट करता है, ये इंडिकेट करता है कि भैया वाई डिपेंड कर रहा है लेकिन किस प्रकार से डिपेंड कर रहा है, ठीक है। डोमेन हमने आपको यहाँ पे निकालना सिखा दिया, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है ना अच्छे तरीके से। और यहाँ पे अभी हमने सिंबल बताया आपको कि ये सिंबल आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा, यहाँ तक जब क्लियर हो गया अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास फंक्शन अवेलेबल था और ये फंक्शन तीन के अलावा हर एक एक्स की वैल्यू पर ये वैलिड था, डिफाइंड था, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो तीन तो ले नहीं सकते, तीन तो ले नहीं सकते हैं, है ना। तो तीन की हम लोग क्या करेंगे, काफी क्लोज जाएंगे। अब क्लोज लेफ्ट भी जा सकते हैं, राइट भी जा सकते हैं, है कि नहीं, क्लोज लेफ्ट भी जा सकते हैं, राइट भी जा सकते हैं, ठीक है। तो लेफ्ट में मान लो कि हमने लिया 2.5, तो हमको क्या मिला 5.5, 2.6 लिया हमने तो मिला 5.6, 2.7 लिया तो मिला 5.7, 2.8 लिया तो 5.8, 2.9 लिया तो 5.9, ठीक है, 2.99 लिया, देखिए ये काफी क्लोज है, ये जो 2.99 है ये क्या है, काफी क्लोज है। तो हमको कौन सी वैल्यू मिली, यहाँ पे हमको मिला 5.99। तो ये जो 5.9 है ये किसके क्लोज है, काफी क्लोज है 6 के, ठीक है, काफी क्लोज है किसके, काफी क्लोज है तो भैया 6 के काफी क्लोज है। यानी यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, यानी 2.5 से 2.99 तक हमने क्या किया, हमने यहां पे वैल्यू लिया। लेकिन कैसे वैल्यू लिया हमने, tends to 3 from left, tends to 3 from कैसे भैया लेफ्ट, यानी हमने तीन के क्लोज वैल्यूज ली, लेकिन कहां से, तो फ्रॉम लेफ्ट से। एकदम क्लियर है ना, एकदम क्लियर है ना। अब देखो यहां से अब हम क्या करते हैं, अब हम क्या करते हैं भैया, तो तीन से ज्यादा वैल्यू लेते हैं, ठीक है, तीन से ज्यादा वैल्यू लेते हैं, लेकिन काफी क्लोज होना चाहिए। यानी अब क्या, अब हम लोग करेंगे, ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, वैल्यू वैसी वैल्यू लेंगे, ठीक है, यानी x tends to 3 from right, x tends to 3 from right, ठीक है ना, यहां तक क्लियर है ना, ठीक है। तो x tends to tends to 3, यानी ये सिंबल क्या इंडिकेट कर रहा है, तो ये सिंबल इंडिकेट कर रहा है कि भैया काफी क्लोज है 3 के।
और प्लस लग गया तो प्लस क्या इंडिकेट कर रहा है कि भैया क्लोज तो है लेकिन किधर से, राइट से, क्लोज तो है लेकिन किधर से, राइट से, ठीक है। तो यहां तक तो अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो क्या लोगे, तीन से अधिक वैल्यू क्या लोगे, तो मान लो हमने लिया 3.01, तो क्या मिला, 6.01 मिला। 3.1 लिया हमने तो क्या मिला, 6.1, 3.2 लिया तो 6.2 मिला। तो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे हमको एक वैल्यू मिली, वो क्या वैल्यू मिली, काफी क्लोज है किसकी, किसके काफी क्लोज है, 6 के। यानी हमने क्या किया, इस फंक्शन के, इस फंक्शन के हम लेफ्ट गए, क्या गए भैया, हम लोग लेफ्ट गए, इस फंक्शन के हम लोग राइट गए, ठीक है। देखिए किसके राइट गए और किसके लेफ्ट गए, समझिएगा। तीन पर तो ये फंक्शन अनडिफाइंड हो रहा था, तीन पर यह फंक्शन अनडिफाइंड हो रहा था, ठीक है ना। तो तीन के, आप ऐसे बोलो कि तीन के हम लोग लेफ्ट गए, तीन के हम लोग राइट गए, तो हमको एक कॉमन वैल्यू मिला। अरे बात समझ, हम लोग तीन के, क्योंकि तीन पर फंक्शन जो है वो अनडिफाइंड हो जा रहा था, है ना। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग तीन के लेफ्ट जा रहे हैं काफी क्लोज, तीन के राइट जा रहे हैं काफी क्लोज, तो हमको एक कॉमन वैल्यू, एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू मिल रहा है, एग्जैक्ट नहीं है, एक हमको कॉमन अप्रोक्सीमेट वैल्यू मिल रहा है। आ रही बात समझना। तो that common approximate value, that common approximate value it's called limit of a function. आगे बात समझ में, that common approximate value is called limit of a function. यानी ये जो वैल्यू आया आपको, ये वैल्यू क्या है, तो ये इस फंक्शन का लिमिट है, है ना। ये जो वैल्यू आया यानी सिक्स जो है, सिक्स क्या है, तो इस फंक्शन का, इस फंक्शन का क्या है, लिमिट है। आ रही बात समझना, क्लियर है ना अच्छे तरीके से। तो यहां से हम लोग ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं, क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं भैया, कि limit of a function, limit of a function is that value. यहां पे हम लिख देते हैं डिफाइन करके आपको कि Limit Of A Function क्या होता है, तो it is that value of a function, ठीक है, it is that value of a function, ये वैसी वैल्यू होती है फंक्शन की, ठीक है, it is that value of a function which we get, ठीक है, it is that value of a function which we get while moving in its neighbourhood, है कि नहीं। It is that value of function which we get, कब हम लोग को ये वैल्यू मिलेगा, which we get while moving, है ना, which we get while moving in its neighbourhood. आ रही बात समझ में। तो जैसे ही इसके हम लोग, ठीक है, जैसे ही इसके हम लोग क्या करेंगे, नेबरहुड में मूव करेंगे, तो हमको एक कॉमन वैल्यू मिलेगी। क्या मिलेगी, एक कॉमन वैल्यू मिलेगी। तो यहाँ पे हमको लिख देना चाहिए it is that common value, यहाँ पे हमको कॉमन शब्द का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। तो it is that common value which we get while moving in its neighbourhood, यानी इस फंक्शन के हमने नेबर में मूव किया, ठीक है। तीन पर तो अनडिफाइंड हो जा रहा था, तो तीन के हमने लेफ्ट गए, हम लोग काफी क्लोज राइट गए, तो हमको एक कॉमन वैल्यू मिला। तो वो जो कॉमन वैल्यू है वो यहाँ पे क्या है, सिक्स है। तो ये जो कॉमन वैल्यू है, that common value is called limit of a function, ठीक है ना। इस कॉमन वैल्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, Limit Of A Function, ठीक है। एकदम अच्छे तरीके से क्लियर हो गया ना।
ठीक है, क्योंकि यहाँ पे लिमिट की बात हो रही है, यहाँ पे किसकी बात हो रही है, यहाँ पे लिमिट की बात हो रही है, ठीक है, that is why हम लोग इसको इस प्रकार से रिप्रेजेंट करेंगे। ध्यान से, lim x tends to three plus, x tends to three plus, इसका मतलब हमने अभी आपको बताया क्या मतलब है भैया कि x की जो वैल्यू है थ्री के काफी क्लोज है, लेकिन कहां से, तो लेकिन फ्रॉम राइट। यहां पे देखिए, यहां पे हमने आपको दोनों बताया है, x tends to three plus from right. अच्छा, माइनस का मतलब क्या हुआ, तो x tends to three from left, एकदम क्लियर हो गया ना। लेकिन सिंबल है, यहाँ पे आपको लिम लगाना पड़ेगा क्योंकि आप limit of a function discuss कर रहे हो, ठीक है, और आप इस फंक्शन की लिमिट वैल्यू निकाल रहे हो, that is why यहाँ पे आपको ये पैटर्न लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको कैसे पढ़ेंगे, तो lim of a function from x tends to three from right कितना निकला, तो भैया छह निकला। क्या निकला, तो छह निकला। आ रही बात समझ में। तो तीन पर तो ये फंक्शन अनडिफाइंड था, तो हम लोग क्या गए, तीन के राइट गए, काफी क्लोज राइट गए, काफी क्लोजली राइट गए, तो हमको एक वैल्यू मिला। क्या मिला भैया, तो सिक्स वैल्यू मिला, ठीक है ना। तो इसको बोलेंगे, इसको बोलेंगे क्योंकि हम लोग राइट की तरफ हम लोग गए हैं, तो इसको बोलेंगे आर एच एल। इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे आर एच एल, यानी राइट हैंड लिमिट। क्या बोलेंगे इसको भैया, तो राइट हैंड लिमिट, ठीक है ना। उम्मीद है आपको यहां तक तो अच्छे तरीके से आइडिया लग गया होगा, ठीक है। अब चलो थोड़ा लेफ्ट जाते हैं, ठीक है, थोड़ा लेफ्ट जाते हैं, यहां तो हमने राइट गया, अब थोड़ा लेफ्ट जाते हैं। तो लेफ्ट यानी क्या चाहिए, x tends to three minus, इसका मतलब क्या हुआ कि भैया x की जो वैल्यू है वो काफी क्लोज है, किसके क्लोज है, तो भैया थ्री के काफी क्लोज है, लेकिन किधर से, तो भैया फ्रॉम लेफ्ट। इसका मतलब क्या हुआ कि x tends to three, लिख देते हैं अच्छे तरीके से ताकि आपको समझ आए, x tends to three, लेकिन किधर से, किधर से भैया, तो फ्रॉम लेफ्ट। तो सिंपल सी बात है, माइनस दिख गया तो समझ लो लेफ्ट, प्लस दिख गया तो समझ लो राइट। क्लियर है ना अच्छे तरीके से। और ये सिंबल जहां भी दिख गया तो समझ लो कि टेंड्स टू क्लोज टू, ठीक है ना, टेंड्स टू क्लोज टू, ठीक है। और ये पैटर्न याद रखिएगा, ये लिम आपको लगाना पड़ेगा क्योंकि आप फंक्शन का लिमिट डिस्कस कर रहे हो। आ रही बात समझ, आप फंक्शन का लिमिट डिस्कस कर रहे हो, दैट इज वाई आपको ये पूरा पैटर्न आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो उम्मीद आपको Limit Of A Function का आइडिया लग गया होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, यहां तक जब क्लियर हो गया तब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये माइनस वाला है सिस्टम देख लीजिए, तो माइनस में हमने क्या किया, तीन तो ले नहीं सकते हैं, तो तीन के हमने काफी क्लोज वैल्यूज ली, ठीक है, तीन के हमने काफी क्लोज वैल्यूज ली, ठीक है। अच्छा, राइट में हमने क्या किया, तीन के काफी हमने क्लोज वैल्यूज ली, लेकिन फ्रॉम राइट। तो फ्रॉम राइट का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि x tends to three, x tends to three from right, यानी हम लोग तीन के काफी क्लोज वैल्यू लेंगे लेकिन तीन से ज्यादा लेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि भैया x tends to three from left, तीन के काफी क्लोज वैल्यू लेंगे लेकिन तीन से कम होना चाहिए। देख लो यहाँ पे जितने भी वैल्यूज है सारे तीन से कम है, सारे क्या है तीन से कम है। यहाँ भी देख लो सारे वैल्यूज तीन से कम है, ठीक है, सारे वैल्यूज क्या है तीन से कम है। एकदम क्लियर हो गया ना, अच्छे तरीके से ना क्लियर हो गया ना, ठीक है। अच्छा दोनों वैल्यू क्या है तीन से कम है, तो हमको जब ये वैल्यू रखेंगे तो हमको एक कॉमन वैल्यू मिलेगा, हमको क्या मिलेगा, एक कॉमन वैल्यू मिलेगा, ठीक है। और वो कॉमन वैल्यू क्या है सिक्स, तो इस सिक्स को क्या बोलेंगे, लिमिट ऑफ दैट फंक्शन, ठीक है। इस सिक्स को क्या बोलेंगे, तो लिमिट ऑफ दैट फंक्शन, ठीक है। तो यहां पे आप इसको इस प्रकार से लिख सकते हो, कैसे कि भैया यहाँ पे lim x tends to three minus है ना, lim x tends to three minus, ठीक है। आप यहां पे ऐसे लिख सकते हो कि lim x tends to three plus, ठीक है, इज इक्वल टू कितना, तो is equal to six, is equal to कितना, तो भैया इज इक्वल टू what six, ठीक है। तो ये जो सिक्स मिला, ये जो सिक्स मिला, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे limit of a function, limit of a क्या चाहिए भैया फंक्शन। और कौन से फंक्शन का लिमिट, तो यहाँ पे लिख देते हैं फंक्शन वापस से x square minus nine upon x minus three. तो ये जो वैल्यू निकला, ये वैल्यू किसका निकला, इस फंक्शन का लिमिट निकला, इस फंक्शन का लिमिट निकला। देखो लिमिट का मतलब पता है क्या होता है, सिंपल शब्दों में नियरनेस, कितना क्लोज है, ठीक है, कितना क्लोजनेस, क्लोज वैल्यू, उसका क्लोजेस्ट वैल्यू, ठीक है ना। तो सिक्स क्या हुआ, इस फंक्शन का क्लोजेस्ट वैल्यू हुआ। क्लियर है ना अच्छे तरीके से। अब देखो यहां तक तो उम्मीद आपको समझ आ गया होगा कि भैया Limit Of A Function क्या होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा limit of a function is that value which we get while moving in its neighbourhood, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक ऐसा नंबर देखेंगे कि भैया किस फंक्शन पर वो अनडिफाइंड हो जा रहा है, तो उसके हम लोग लेफ्ट जाएंगे राइट जाएंगे, काफी क्लोजली लेफ्ट या राइट जाएंगे तो हमें को एक कॉमन वैल्यू मिलेगा, and that common value is called limit of a function, that common value is called limit of a function. एकदम क्लियर हो गया ना अच्छे तरीके से। अच्छा मान लेते हैं कि अभी भी क्लियर नहीं हुआ तो कोई नहीं, हम लोग कुछ अलग तरीके से समझाएंगे आपको, कुछ अलग तरीके से समझेंगे, ठीक है। यहां तक तो उम्मीद है आपको समझ आया होगा, नहीं आया तो कोई नहीं, फिर से कुछ अलग तरीके से समझेंगे, ठीक है। तो यहां पे देख लीजिए, यहां पे हमको क्या समझ आया, तो यहां पे हमको यह समझ आया कि किसी भी फंक्शन का, किसी भी फंक्शन का लिमिट तभी एग्जिस्ट करता है, किसी भी फंक्शन का लिमिट तभी एग्जिस्ट करता है जब उसका LHL भी एग्जिस्ट करे, है ना। देखिए क्योंकि लेफ्ट से हम लोग गए थे तो इसको बोलेंगे LHL, लेफ्ट से गए थे तो LHL यानी लेफ्ट हैंड लिमिट। लिमिट का मतलब क्लोज वैल्यू, लिमिट का मतलब क्लोज वैल्यू, क्लोजनेस, कितना क्लोज है वो, ठीक है। और क्लोज है लेकिन कहां से क्लोज है, लेफ्ट से क्लोज है, ठीक है, लेफ्ट से क्लोज है। तो जब भी आपका, ठीक है, जब भी आपसे पूछा जाए कि भैया किस फंक्शन का लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो सबसे पहले आपको देखना होगा क्या उसका LHL निकल रहा है कि नहीं, ठीक है। फिर आपको देखना पड़ेगा क्या उसका RHL निकल रहा है कि नहीं, निकल रहा है स्टैंड फॉर क्या उसका LHL और RHL एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं है। आ रही बात समझ में? तो सबसे पहले किसी भी फंक्शन का, फिर से किसी भी फंक्शन का लिमिट अगर आपको चेक करना है कि भैया क्या उसका लिमिट निकल रहा है कि नहीं, लिमिट का मतलब समझ आ गया ना आपको अच्छे तरीके से, क्या भैया लिमिट, उसकी क्लोजेस्ट वैल्यू, उसकी क्लोजेस्ट वैल्यू, ठीक है, उसकी नियरेस्ट वैल्यू जो है ना उस फंक्शन की, उसको बोलते हैं Limit Of A Function, ठीक है। तो सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा, क्या देखना पड़ेगा आपको, लेफ्ट से भी जाना पड़ेगा क्लोज में, राइट से भी जाना पड़ेगा, तब ना कॉमन वैल्यू मिलेगा। आ रही बात समझना, तभी ना आपको कॉमन वैल्यू मिलेगा। तो आपको देखना पड़ेगा, आपको लेफ्ट से भी जाके देखना पड़ेगा, आपको राइट से भी जाके देखना पड़ेगा, ठीक है। आपको LHL भी निकालना पड़ेगा, आपको RHL भी निकालना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि भैया पहले निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है। और निकलने के बाद दोनों बराबर भी होना चाहिए, केवल निकलना ही बड़ी बात नहीं है, ठीक है, निकलने के बाद बराबर भी होना चाहिए, तभी जाके आपका लिमिट, उस फंक्शन का लिमिट क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। तो याद रखिएगा Limit Of A Function कब एग्जिस्ट करेगा, जब LHL और RHL बराबर होगा, है ना, जब LHL और RHL क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। जैसे मान लो यहां वाला केस देखो, यहां वाला केस देखो, मान लो कि यहां पे कुछ अलग आ जाता है ना, यहां पे कुछ अलग आ जाता, तो क्या लिमिट एग्जिस्ट करता, इस फंक्शन का लिमिट एग्जिस्ट करता? तो नहीं करता, क्योंकि लिमिट क्या होता है, फिर से सुनो, फिर से सुनो, लिमिट एक कॉमन वैल्यू है, ठीक है। लिमिट क्या होता है, तो एक कॉमन वैल्यू है जो हमको कब मिलता है, जब हम लोग फंक्शन के लेफ्ट में जाते हैं, राइट में जाते हैं, यानी उसके नेबरहुड में जब मूव करते हैं ना, तो कॉमन वैल्यू मिलता है। अब खुद सोचो, जब कॉमन वैल्यू ही ना मिले, है ना, कॉमन वैल्यू ही ना मिले तो वो किस बात का लिमिट निकलेगा ही नहीं, है ना। कॉमन वैल्यू के लिए आपको लेफ्ट में जाना पड़ेगा, राइट में जाना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा क्या आप लेफ्ट में जा सकते हो कि नहीं, आपको देखना पड़ेगा क्या आप राइट में जा सकते हो कि नहीं, फिर आपको देखना पड़ेगा क्या अगर आप लेफ्ट में गए राइट में गए तो क्या जो वैल्यू मिला क्या वो वैल्यू सेम है कि नहीं। तो आपको देखना पड़ेगा सबसे पहले कि क्या LHL एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं, RHL एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं, क्या LHL RHL बराबर है कि नहीं, ठीक है। तो अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रहे हैं तब आप बोल सकते हो कि हाँ भैया उस फंक्शन का लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है, तब जाके आप उस फंक्शन की लिमिट निकाल सकते हो। लिमिट मतलब फिर से क्लोजेस्ट वैल्यू, ठीक है, उस फंक्शन की क्लोजेस्ट वैल्यू, ठीक है ना, एकदम क्लियर हो गया ना। अच्छा, अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि भैया किस प्रकार से निकाले लिमिट, है कि नहीं। आपने तो बता दिया कि भैया लिमिट एग्जिस्ट करना चाहिए, ठीक है, और लिमिट एग्जिस्ट करने के लिए LHL RHL बराबर होना चाहिए, ठीक है। उससे पहले आपको LHL RHL एग्जिस्ट करके दिखाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हमको पता होना चाहिए ना कि भैया LHL कैसे निकाले या RHL कैसे निकाले, ठीक है। तो उसके लिए क्या है, एक सिंपल सा पैटर्न है, एक फॉर्मेट है, ठीक है, वो आपको ध्यान में रखना होगा। वो क्या फॉर्मेट है, तो यहाँ पे अब लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए LHL क्या है भैया, LHL, LHL का मतलब तो समझ आ गया होगा आपको कि भैया लेफ्ट हैंड लिमिट कैसे लिखोगे, तो समझिएगा ध्यान से, लीम, ठीक है, lim x tends to a from left, lim x tends to a from left f of a minus h, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम बात कर रहे हैं LHL की, कि LHL आप कैसे चेक करोगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये फॉर्मेट क्या है, फॉर्मेट तो भैया lim x tends to a minus h, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको ये वाला जो पूरा पोर्शन है इसको रिप्लेस करना है। किससे रिप्लेस करना है भैया, तो h tends to 0 से, ठीक है, h tends to 0 से आपने क्या कर देना है, रिप्लेस कर देना है। और इस प्रकार से जब आप सॉल्व करोगे तो आपको LHL मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा भैया, तो LHL मिल जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, अब RHL कैसे निकालेंगे, ठीक है, तो कुछ नहीं करना है, जहां जहां है माइनस वहां लगा दो प्लस, सिंपल सी बात है, जहां जहां है माइनस वहां लगा दो प्लस। चलो जहां जहां है माइनस, देखो भैया कहां कहां माइनस है, यहां पे माइनस है, तो इसको कैसे पढ़ेंगे, lim x tends to a from right, ठीक है, लेकिन किसका लिमिट, तो फंक्शन का लिमिट, ठीक है, तो f of a plus h, ठीक है, और कुछ नहीं करना है यहाँ पे, फिर इस फॉर्मेट को रिप्लेस कर देना है। किससे रिप्लेस कर देना है, तो h tends to 0 से रिप्लेस कर देना है, ठीक है, बाकी एज it is आपने लिख देना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको कोई भी फंक्शन मिले, सबसे पहले उसका आप LHL निकालना, फिर उसका आप RHL निकालना, फिर देखना, क्या देखना कि भैया क्या उसका LHL RHL बराबर है कि नहीं है, ठीक है, LHL RHL बराबर है कि नहीं है। अगर बराबर है तो बोलना कि भैया लीम एग्जिस्ट कर रहा है, उस फंक्शन का लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है। अगर बराबर नहीं आ रहा है तो बोलना कि नहीं भैया उसका लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है का मतलब कि भैया आप उस फंक्शन के लेफ्ट में जा रहे हो, ठीक है, राइट में जा रहे हो, लेकिन किसके लेफ्ट राइट में, तो सबसे पहले उस फंक्शन का, ठीक है, उस फंक्शन का आपको एक ऐसा वैल्यू प्राप्त करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि भैया किस वैल्यू के हम लोग लेफ्ट जाए राइट जाए। आ रही बात समझना, किस वैल्यू के हम लोग लेफ्ट और राइट जाए, ठीक है। उसके बाद आपको देखना पड़ेगा कि भैया लेफ्ट गए राइट गए, क्या हमको दोनों दोनों तरफ जाने में क्या हमको कॉमन वैल्यू मिल रहा है कि नहीं। तो कॉमन वैल्यू कॉमन वैल्यू अगर मिल रहा है तो yes limit of function, limit निकल रहा है, उस फंक्शन का लिमिट निकल रहा है, यानी उस फंक्शन का क्लोजेस्ट वैल्यू हमको प्राप्त हो रहा है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, Limit Of A Function यानी closest value of that function, ठीक है, closest value of that function, ठीक है ना, क्लियर है ना। अब देखिए, अब आपको ये फॉर्मेट याद रख लेना है कि भैया LHL निकालते कैसे हैं और RHL निकालते कैसे हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अब चलिए यहां तक तो हो गई बात, लेकिन जब तक नहीं करेंगे क्वेश्चन आपको आइडिया नहीं हो पाएगा, है ना। तो कुछ क्वेश्चंस करके आपको दिखाते हैं, ठीक है, तब आपको बेहतर आइडिया होगा, ठीक है। और लिमिट फाइंड आउट करने के जितने भी तरीके होते हैं, कौन कौन से डिफरेंट मेथड होते हैं, सारे मेथड्स भी हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले एक क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, उसके बाद आपको थोड़ा फील आएगा, थोड़ा समझ आएगा कि भैया लिमिट निकालते कैसे हैं, ठीक है ना। चलिए यहां पे देखिए, यहां पे देखिए, यहां पे आपके पास एक फंक्शन गिवन है, f of x equal to क्या है, x अपॉन मॉड x है। क्या है भैया, तो x अपॉन मॉड x है। मॉड x आपको पता होना चाहिए, हमने आपको वैसे बता रखा है मॉडुलस फंक्शन के बारे में, ठीक है, तो मॉडुलस फंक्शन, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको जीरो पर चेक करना है, यहाँ पे आपको जीरो पर चेक करना है कि क्या जीरो पर, ठीक है, क्या जीरो पर ये जो फंक्शन है कि, ठीक है ना, क्या जीरो पर इस फंक्शन की हमको क्लोजेस्ट वैल्यू मिल पा रही है कि नहीं, ठीक है, क्या जीरो पर हमको इस फंक्शन की क्लोजेस्ट वैल्यू मिल पा रही है कि नहीं, ठीक है। अच्छा, अगर मान लो कि ये समझ नहीं आया, अभी जो हमने बोला वो समझ नहीं आया, चलो मान लेते कि नहीं समझ आया, तो अब देखो ध्यान से, अगर आप यहाँ पे नीचे में अगर जीरो पुट करते हो, if you put x equal to zero, खुद सोचो आप, अगर x की वैल्यू जीरो पुट करते हो तो क्या ये फंक्शन डिफाइंड होगा? फंक्शन डिफाइंड नहीं होगा। क्लियर है? यानी आपको जीरो के लेफ्ट जीरो के राइट जाना पड़ेगा कि नहीं, जीरो के लेफ्ट और जीरो के राइट जाना पड़ेगा ना, है कि नहीं? अच्छा, जाओगे आप देखोगे कि भैया क्या हमको कॉमन वैल्यू मिल रहा है कि नहीं, अगर कॉमन वैल्यू मिल रहा है तो वो Limit Of A Function है, ठीक है। तो अगर आपको नहीं समझ आ रहा है कि भैया किस पर चेक किया जाए, है ना, यानी यानी क्या, यानी इस ए की वैल्यू क्या होगी, तो सिंपल सी बात है, देख लेना कि किस वैल्यू पर वो फंक्शन अनडिफाइंड हो जा रहा है। तो यहाँ पे देखो ध्यान से, यहाँ पे जीरो पर ये फंक्शन अनडिफाइंड हो जा रहा है, ठीक है ना। चलिए अब क्या, अब निकाला जाए पहले LHL, फिर निकाला जाए RHL। RHL का फॉर सॉरी LHL का फॉर्मूला देख लो पहले क्या है, तो lim x tends to a from left f of a minus h, ठीक है। चलो यहाँ पे तो ए हमको मिल गया कि भैया हमको जीरो के आसपास देखना है, जीरो के आसपास, क्यों जीरो के आसपास, क्योंकि जीरो पर ये फंक्शन अनडिफाइंड हो जा रहा है। आ रही बात समझना, जीरो पर ये फंक्शन अनडिफाइंड हो जा रहा है, that is why यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी, जीरो, ठीक है। अब देखो, अब देखो भैया ध्यान से, ठीक है, तो अब ये फॉर्मेट है तो कुछ नहीं करना है, जहां जहां है ए वहां पे डाल दो जीरो। देखो जहां जहां पे है क्या चीज ए, वहां पे डाल दो जीरो, सिंपल, जहां जहां पे है ए वहां पे डाल दो क्या चीज, क्या डाल दो भैया, जीरो डाल दो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हम आपको यहाँ पे इस क्वेश्चन को अच्छे तरीके से बना के दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा कंजस्टेड हो गया है, थोड़ा स्पेस की कमी है, है ना, that is why हम आपको फ्रेश पेज पर ये क्वेश्चन बना के दिखाते हैं, ठीक है। तो यहां तक तो उम्मीद आपको आइडिया लग गया होगा, ठीक है। चलिए आपको हम फ्रेश बना के दिखाते हैं, ठीक है। और ये फंक्शन देख लो, फंक्शन क्या था, तो f of x is equal to क्या था भैया, तो x अपॉन मॉड x, ठीक है। फिर से देख लो एक बार इसको, आप क्वेश्चन का दर्शन कर लो, f of x equal to x upon mod x, ठीक है ना, एकदम क्लियर है ना। हमको क्या करना है, हमको वेरीफाई करना है कि क्या भैया इस फंक्शन का लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है तो भैया वो कौन सी वैल्यू है, यानी Limit Of A Function क्या है, यानी वो वैल्यू क्या है, आ रही बात समझना, यानी इस फंक्शन का क्लोजेस्ट वैल्यू क्या है, ठीक है। तो दो फॉर्मेट, एक है LHL, एक है RHL, और किस पर चेक करोगे तो देख लो यहाँ पे आपको जीरो पर चेक करना है। क्यों जीरो पर चेक करना है, क्योंकि जीरो पर ये फंक्शन अनडिफाइंड हो जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले क्या, सबसे पहले LHL, ठीक है, सबसे पहले क्या, तो सबसे पहले LHL। चलिए थोड़ा LHL का फॉर्मूला फिर से लिख देते हैं। देखिए ध्यान से, lim x tends to zero minus, zero minus नहीं अभी ए माइनस लिख देते हैं, ठीक है, f of a minus h, ठीक है, ये स्टेप हमने बताया। फिर हमने आपको बताया कि भैया ये वाला जो पोर्शन है ना नीचे वाला, इसको रिप्लेस कर देना। किसे रिप्लेस कर देना, तो भैया h tends to zero से रिप्लेस कर देना, ये हमने आपको बताया। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, यहाँ पे एक बार देख लो, इसका मतलब क्या हुआ कि भैया हम लोग जीरो के, क्योंकि यहाँ पे जीरो पर अनडिफाइंड हो जा रहा है, तो जीरो के हम लोग लेफ्ट जा रहे हैं, ठीक है, जीरो के हम लोग क्या कर रहे हैं, लेफ्ट जा रहे हैं, ठीक है। चलिए पहले LHL निकाल लेते हैं। तो कैसे निकालोगे, कुछ नहीं करना है, जहां जहां है ए वहां पे डाल दो जीरो, जहां जहां है ए वहां पे डाल दो जीरो, फिर कर दो सॉल्व। चलो करके दिखाते हैं। लीम हो गया भैया, x tends to क्या माइनस, तो जीरो माइनस है ना, zero minus, f of zero minus h, एकदम क्लियर है ना अच्छे तरीके से यहाँ पे। अब देखो, अब देखो यानी क्या, अब क्या करना है, फिर लीम, ठीक है, ये स्टेप तो हमने कर दिया, ये स्टेप हमने कर दिया, यानी जहां पे ए था वहां पे हमने कर दिया जीरो, जहां था ए वहां पे कर दिया जीरो। अब क्या नेक्स्ट स्टेप क्या, lim h tends to zero, यहाँ पे क्या है f of a minus h, f of a minus h, यानी ये वैल्यू जो है, है ना, ये जो वैल्यू है आपको यहाँ पे डाल देनी है। चलो डाल देते हैं, तो क्या हो गया जीरो माइनस एच, एक्स ये है ना एक्स, ये क्या हो गया एक्स हो गया, है ना, ये एक्स है, तो एक्स की वैल्यू डाल दो यहाँ पे, तो क्या हो गया, देखिए यहाँ पे इसको इरेज करते हैं थोड़ा, अभी देखिए यहाँ पे देखिएगा ध्यान से एकदम समझिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए ये हो गया एक्स आपका, फिर से ये क्या हो गया पूरा, ये हो गया एक्स, कुछ नहीं करना है, एक्स के जगह पे ये वैल्यू डाल देनी है, चलो डाल दो, तो जीरो माइनस क्या हो गया एच, है ना, फिर मॉड है यहाँ पे, फिर एक्स की वैल्यू क्या है भैया, यही है जीरो माइनस एच, डाल दो जीरो माइनस एच, एकदम क्लियर है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ते हैं, तो ऊपर क्या हो गया माइनस एच निकल गया, है ना, लेकिन नीचे में क्योंकि मॉड है तो क्या हो गया एच, ये हो गया कैंसिल, यानी यहां से वैल्यू कितनी निकल गई माइनस वन, माइनस वन, यानी LHL कितना निकल गया, LHL निकल गया माइनस वन। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं शॉर्ट में कि भैया LHL कितना निकल गया, तो माइनस वन निकल गया। आ रही बात समझ, ठीक है ना। अब चलिए, अब क्या RHL, ठीक है, अब क्या RHL, ठीक है ना। तो RHL में कुछ नहीं करना है, एकदम कुछ नहीं करना है, जहां है माइनस डाल दो प्लस। चलो फिर से RHL का पहले फॉर्मूला लिख देते हैं। देखो क्या है भैया, तो lim x tends to a plus, a plus का मतलब from right, f of a plus h, ठीक है ना। फिर क्या करोगे, कुछ नहीं करोगे, इस बंदे को रिप्लेस कर दो, किससे रिप्लेस कर दो भैया, तो h tends to zero से रिप्लेस कर दो। यहां भी हमने रिप्लेस कर दिया, कोई तकलीफ, ठीक है। अब चलो आगे, हमको पता है कि भैया ये जो फंक्शन है ये जीरो पर हो जा रहा है अनडिफाइंड, that is why हम लोग जीरो के क्लोज जाएंगे, जीरो के लेफ्ट राइट में जाएंगे, और लेफ्ट में तो हमने ऑलरेडी चल रखा है, चलो राइट चलते हैं, जीरो प्लस।
ठीक है, तो एफ ऑफ जहां जहां है ए डाल दो वहां जीरो, ठीक है, तो यहाँ पे कर दिया हमने, यहाँ तक क्लियर है ना अच्छे तरीके से। अब देखो, अब देखो भैया ध्यान से, ठीक है, अब ये क्या हो गया, हमारी x की वैल्यू हो गई, ये किसकी वैल्यू हो गई, x की वैल्यू हो गई। कुछ नहीं करो, जहां जहां है x डाल दो वहां पे जीरो प्लस एच, चलो डाल देते हैं, ठीक है। तो लीम, क्या lim, lim x tend to zero plus, अब नहीं, अब इसको रिप्लेस करना होगा, किससे रिप्लेस करना होगा, h tend to zero से, तो यहाँ पे लिख दो क्या भैया, h tends to zero, आ रही बात समझना, ठीक है ना। अब चलो x के जगह पे क्या डाल दोगे, जीरो प्लस एच, तो zero plus h upon zero plus h, लेकिन नीचे में तो है मॉड है ना भैया, यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या है, मॉड है, तो ऊपर भी h नीचे भी h, यानी सॉल्व करोगे कितना मिल जाएगा, वन, ठीक है, यानी RHL कितना मिल गया, तो RHL मिल गया भैया वन, RHL कितना मिल गया, तो वन मिल गया। आ रही बात समझना, एकदम क्लियर है ना। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे दोनों डिफाइंड हो रहा था, यानी LHL और RHL, यहाँ पे देखो थोड़ा यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ, देखो यहाँ पे दोनों एग्जिस्ट कर रहा था, यानी LHL भी एग्जिस्ट कर रहा था, RHL भी एग्जिस्ट कर रहा था, लेकिन क्या समस्या आ गई कि भैया दोनों बराबर नहीं है, दोनों बराबर नहीं है, क्योंकि LHL is not equal to क्या चीज, RHL। जब बराबर ही नहीं है तो हम लोग बोलेंगे, क्या बोलेंगे कि भैया लीम डू नॉट एग्जिस्ट, ठीक है, लीम डू नॉट एग्जिस्ट, इस फंक्शन का लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, यानी यानी इस फंक्शन का हमको क्लोजेस्ट वैल्यू नहीं मिलने वाला, इस फंक्शन का हमको क्लोजेस्ट वैल्यू नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो बस आपको ये दो फॉर्मेट याद रख लेना है कि भैया LHL कैसे निकालते हैं, RHL कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे कितना निकल गया माइनस वन, और यहाँ पे कितना निकल गया वन, ठीक है। यहाँ भी देख लो, यहाँ पे आ गया माइनस वन, यहाँ पे क्या आ गया वन, और फॉर्मेट देख लो किस प्रकार से निकाला गया है, ठीक है। फॉर्मेट तो आपको समझ आ ही गया होगा, ठीक है। तो चलिए ये हो गई बात किसकी, ये बात हो गई कि किस प्रकार से हम लोग चेक करें कि किसी भी फंक्शन का लिमिट निकल सकता है कि नहीं, ठीक है, या किसी भी फंक्शन का क्लोजेस्ट वैल्यू निकल सकता है कि नहीं, ये तो हमने डिस्कस कर। अब बात करते हैं कुछ और क्वेश्चंस की, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपके पास एक फंक्शन गिवन है, है ना, यहाँ पे क्या है आपके पास एक फंक्शन गिवन है। अब फंक्शन बोलो या आप इसको रेशनल एक्सप्रेशन बोलो, ये गिवन है, ठीक है। अच्छा, हमने करना क्या है, इस फंक्शन का लिमिट कैलकुलेट करना है, है कि नहीं, लिमिट कैलकुलेट करना है। लिमिट का मतलब क्या भैया कि इसकी नियरेस्ट वैल्यू कैलकुलेट करनी है। अच्छा, अब बात आती है कि भैया किस पर, कितने पर कैलकुलेट करनी है, तो आपको पता करना पड़ेगा कि भैया किस वैल्यू पर, x की कौन सी वैल्यू पर यह फंक्शन अनडिफाइंड हो जा रहा है, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे, ध्यान से समझोगे, तो अगर हम x की वैल्यू थ्री लेते हैं, X की वैल्यू थ्री लेते हैं तो ये जो फंक्शन है, ये फंक्शन क्या हो जा रहा है भैया, तो ये फंक्शन अनडिफाइंड हो जा रहा है। आ रही बात समझ में? यानी if you put x is equal to three then the function get undefined. ये फंक्शन क्या हो जा रहा है, अनडिफाइंड हो जा रहा है, ठीक है ना, एकदम क्लियर है ना। अच्छा, हमको तो निकालना है लिमिट, है ना, हमको तो क्या निकालना है भैया, लिमिट निकालना है, एकदम क्लियर है। अच्छा, तो क्या तरीका है, अभी तक हमने क्या सीखा कि भैया तीन के लेफ्ट जाओ, तीन के राइट जाओ, कॉमन वैल्यू मिलेगा, वो आंसर हो जाएगा, वो लिमिट निकल जाएगा। लेकिन लेकिन ये समय काफी लग जाएगा, ये जो प्रोसेस है इसमें काफी समय लग जाएगा, है कि नहीं, काफी लॉन्ग मेथड है, काफी कॉम्प्लिकेटेड मेथड है, काफी लेंदी मेथड है, है कि नहीं। तो इसके लिए क्या भैया, इसका क्या उपाय है, तो इसका एक ही उपाय है। क्या उपाय है भैया कि इसको, यानी ये जो रेशनल एक्सप्रेशन है, ठीक है, ये जो रेशनल एक्सप्रेशन है जो कि अभी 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 ये किस फॉर्म पे है, तो अभी भैया ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, है ना। अभी जो है ये किस फॉर्म पे है, अभी ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है। आ रही बात समझ में? तो एक ही तरीका है कि ये जो रेशनल एक्सप्रेशन जो अभी इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, इसको सबसे पहले सबसे पहले कुछ भी करके रेशनलाइज करके, कुछ भी करके जो ऑपरेशन संभव हो वो ऑपरेशन करके इसको डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाया जाए। जो भी ऑपरेशन संभव हो उस ऑपरेशन का यूज करके इसको भैया किस फॉर्म पे लाया जाए, तो इसको डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाया जाए। आ रही बात समझ में? आज जब डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ जाएगा, सिंपली वैल्यू डालो, काम खत्म, है कि नहीं। सिंपली वैल्यू डालो, काम खत्म। काम खत्म स्टैंड फॉर, काम खत्म स्टैंड फॉर कि भैया मतलब उसका लिमिट निकल गया, उस फंक्शन का लिमिट निकल गया। आगे बात समझना, ठीक है ना। चलिए फिर से एक बार फिर से समझते हैं। देखिए हमारे पास क्या था, एक फंक्शन था, हमारे पास क्या था, एक फंक्शन था। तो यहाँ पे हमने ये नोटिस किया कि भैया तीन पर ये फंक्शन अनडिफाइंड हो जा रहा है। दैट इज वाई ये क्वेश्चन इस प्रकार से दिया गया था कि भैया आपको तीन पर ही, ठीक है, तीन पर ही इस फंक्शन की आपकी लिमिट निकालनी थी, फंक्शन की लिमिट निकालनी थी। क्यों तीन पर? क्योंकि तीन पर ये भैया फंक्शन अनडिफाइंड हो जा रहा है, ये जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे आ जा रहा है, और जीरो बाई जीरो क्या होता है, तो इनडिटर्मिनेंट फॉर्म होता है। थोड़ी देर में इनडिटर्मिनेंट फॉर्म डिस्कस करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। अच्छा, तो भैया क्या उपाय है? एक ही उपाय था कि भैया लेफ्ट जाओ राइट जाओ, लेकिन काफी टाइम टेकिंग प्रोसेस था। तो क्या उपाय है, इसके अलावा क्या उपाय है? तो एक ही उपाय है कि भैया इनडिटर्मिनेंट फॉर्म से आप उसको डिटर्मिनेंट फॉर्म पे ला दो। आज जब डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ जाएगा, सिंपली ये वैल्यू डालो, तीन वैल्यू डालो, काम खत्म, आपको लिमिट मिल जाएगा उस फंक्शन का, ठीक है ना। चलिए अब इसको फैक्टराइज करना पड़ेगा। क्यों फैक्टराइज करेंगे? क्योंकि भैया हमको जो है ना डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाना है, दैट इज वाई हमको फैक्टराइज करना पड़ेगा। चलिए तो इसको फैक्टराइज किया गया। अब फैक्टराइजेशन तो आपको आता होगा, ठीक है, ये हम इतना एज्यूम करके चल रहे हैं कि आपको फैक्टराइजेशन आता होगा, ठीक है। तो इसको फैक्टराइज करके यहां तक लाया गया। ये देखो, ये x minus three x minus three cancel हो गया, क्या बच गया भैया? तो यहां लिख देते हैं lim x tends to three, है ना, क्या बच गया? X प्लस टू बच गया। नीचे में क्या है? एक्स स्क्वायर प्लस वन है। अब देखो, अब देखो क्या भैया ये डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ गया, तो यस ये डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ गया। अब यहाँ पे कुछ भी डालो, कुछ भी डालो यहाँ पे आपको वैल्यू ही मिलेगा, यानी ये डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ गया। अब कुछ नहीं करो, जब डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ गया तो कुछ नहीं सोचना, वैल्यू डाल दो डायरेक्टली। तीन दो पांच और तीन का स्क्वायर नौ और नौ और एक दस, यानी पांच बटा दस, यानी एक बटा क्या चाहिए, एक बटा दो, ये आंसर आ गया। यानी इस फंक्शन का, ठीक है, जो लिमिट था कितने पर limit, at x equal to three, ठीक है, not at x equal to three, at x tends to three, क्या निकल के आया भैया, वन बाई टू आ गया। क्लियर है ना। तो सबसे पहले आपको देखना है क्या इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है कि नहीं है, ठीक है, अगर है तो उसको डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाओ, ठीक है ना। डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाने के बाद सिंपली वैल्यू पुट कर दो, सॉल्व कर दो, काम खत्म। अब इनडिटर्मिनेंट से डिटर्मिनेंट पर लाने के लिए आप जो कर सकते हो करो, आप फैक्टराइजेशन करो, आप रेशनलाइजेशन करो, गुना करो, डिवाइड करो, जो कर सकते हो करो आप, ठीक है ना। अच्छा, कभी कभी क्या होता है कि कभी कभी जो होता है वो ऑलरेडी आपको डिटर्मिनेंट फॉर्म पे मिल जाता है। जैसे इस बंदे को देखो, ठीक है, इसको देखो, ये ऑलरेडी डिटर्मिनेंट फॉर्म पे है। अब यहाँ पे कुछ भी डालो, ठीक है, x tends to to है, अब टू के लेफ्ट में राइट में कुछ भी डालो, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, आपको एक परफेक्ट वैल्यू ही मिलेगा। आ रही बात समझ में? तो ये ऑलरेडी, ये ऑलरेडी किस फॉर्म पे है, तो ये ऑलरेडी डिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, है ना। ये ऑलरेडी किस फॉर्म पे है भैया, तो डिटर्मिनेंट फॉर्म पे है। आज जब डिटर्मिनेंट फॉर्म पे है तो क्या सोचना, वैल्यू डालो, सिंपल सिंपल वैल्यू डालो, मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, इस फंक्शन का limit at x equal to two, ठीक है। यहाँ पे देखो, इस इंसान को देखो, ये भी भैया किस फॉर्म पे है, तो ऑलरेडी ये डिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, तो डिटर्मिनेंट फॉर्म पे तो क्या सोचना, सिंपली वैल्यू डालो, आपको रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है ना। एकदम क्लियर हो गया ना अच्छे तरीके से। चलिए कुछ और क्वेश्चंस लेंगे तो आपको बेहतर आइडिया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इनडिटर्मिनेंट से डिटर्मिनेंट फॉर्म पर लाने के लिए हमने क्या किया, हमने यहाँ पे फैक्टराइज किया, है ना। यहाँ पे हमने क्या किया, फैक्टराइज किया। अब ऐसे बोलो कि भैया हमने लिमिट निकालने के लिए क्या किया, तो हमने फैक्टराइज किया, तो इसको बोल दिया गया फैक्टराइजेशन मेथड, क्योंकि फैक्टराइज किया तो फैक्टराइजेशन मेथड बोल दिया गया। रेशनलाइज करोगे तो रेशनलाइजेशन मेथड बोल दिया जाएगा। उद्देश्य एक ही है, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाओ, काम खत्म। चलिए और कुछ क्वेश्चंस लेंगे तो आपको बेहतर आइडिया होगा, है ना, बेहतर आपको आइडिया होगा। चलिए इसको देखिए, आप ध्यान से देखिए, इसको देखिए, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए यहां पे आपको क्या करना है, यहां पे आपको lim x tends to four calculate करना है। तो देखोगे ध्यान से कि भैया अगर आप यहां पे फोर रखते हो, यानी if you put x is equal to four then the function get undefined, यानी जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे आ जाएगा, ठीक है ना, जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे आ जाएगा, एकदम क्लियर है ना। यानी ये किस फॉर्म पे है अभी, <clears throat> अभी जो है ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, है ना। अभी जो है ये किस फॉर्म पे है, तो ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पर है, एकदम क्लियर है ना भैया। करना क्या पड़ेगा, तो एक ही तरीका है कि भैया इस इनडिटर्मिनेंट फॉर्म को किस फॉर्म पे लाना पड़ेगा, तो डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाना पड़ेगा। अरे बात समझना। अब यहाँ पे क्योंकि रूट है, स्क्वायर रूट है, तो एक ही तरीके है, रेशनलाइज करो, है ना, रेशनलाइज करो। और यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं कि आपको रेशनलाइजेशन आता है, तो जैसे ही आप रेशनलाइज करोगे तो ये किस फॉर्म पे आ जाएगा, डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ जाएगा। डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आने के बाद क्या करोगे, सिंपली पुट, क्या put, x is equal to four value put कर दो, है ना, वैल्यू पुट कर दो, और आपको क्या मिल जाएगा, तो आपको इस फंक्शन का लिमिट मिल जाएगा। इस फंक्शन का क्या मिल जाएगा, लिमिट मिल जाएगा, ठीक है ना। यानी लिमिट यानी क्या जी, क्लोजेस्ट वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो टारगेट उद्देश्य एक ही है, है ना। क्या उद्देश्य है आपका कि इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है तो डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाओ, उसके लिए जो करो। यहाँ पे फैक्टराइज किया गया तो फैक्टराइजेशन मेथड हो गया, और यहाँ पे रेशनलाइज किया गया, इसीलिए इसका नाम क्या दे दिया गया भैया, रेशनलाइजेशन मेथड, ठीक है ना। यहां तक एकदम क्लियर है ना। अब देखो, अब जो है ये तो तरीका ठीक है कि भैया इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है तो उसको डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाया जाए, ठीक है, लेकिन कुछ रिजल्ट्स भी हमको याद रखने होंगे, ठीक है। जैसे जैसे यहाँ पे एक रिजल्ट है कि अगर आपको इस फॉर्मेट पर दिख जाता है कहीं भी, यानी if lim x tends to a x to the power n minus a to the power n upon x minus a, तो रिजल्ट आपको याद रख लेना है n a n minus one, n a n minus one, ये रिजल्ट याद रख लीजिएगा। अब ये आया कैसे, इसका भी डेरिवेशन है, ठीक है। इसको हम लोग दो तरीके से डिराइव कर सकते हैं। एक तो हम लोग इसको एल हॉस्पिटल रूल के थ्रू डिराइव कर सकते हैं, ठीक है, एल हॉस्पिटल रूल के थ्रू डिराइव कर सकते हैं, और एक इसको हम लोग ट्रेडिशनल मेथड जो है उसके थ्रू भी हम लोग इसको डिराइव कर सकते हैं। आ रही बात समझना, ठीक है। तो फिलहाल आप याद रख लो, ठीक है, क्योंकि समय जो है काफी ऑलरेडी हो चुका है, करीब 50 मिनट हो चुके हैं क्लास के, ठीक है। तो फिलहाल आप सिंपल याद कर लो क्या भैया कि if x to the power n minus a to the power n upon x minus a के फॉर्म पे रहेगा तो सिंपली आपको रिजल्ट याद रख लेना है n a n minus one, ठीक है, n a n minus one. और ये किस फॉर्म पे है तो देख लो भैया, ये जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे है, यानी ये भी जो है किस फॉर्म पे है, तो ये भी आपका इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, है ना भैया, किस फॉर्म पे है, तो ये भी जो है इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस करेंगे तो आपको बेहतर ये फॉर्मूला किस तरीके से अप्लाई किया जाता है वो आपको बेहतर समझ आएगा, है ना। चलिए सबसे पहले आपको एक दो फॉर्मूला, ठीक है, फॉर्मूला का एप्लीकेशन करके दिखाते हैं, ठीक है। चलिए मान लीजिए कि आपके पास इस तरह का कोई फॉर्मेट है, आपको एक वैल्यू निकालनी है, लिमिट निकालनी है एक फंक्शन की, ठीक है, और वो फंक्शन क्या है, that is x square minus four upon x minus two, ठीक है। इसको आपने क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। या आप ऐसे बोलो, ऐसे बोलो, कैसे बोलो भैया कि इस फंक्शन का आपने लिमिट कैलकुलेट करना है at x equal to two, दो पर इस फंक्शन का लिमिट कैलकुलेट करना है, ठीक है। अच्छा अब देखो क्या ये जो फॉर्मेट है इस फॉर्मेट पर है क्या, ठीक है। तो क्या इसको आप ऐसे लिख सकते हो क्या, lim x tends to two X square minus two का whole square upon x minus two, इसको आप इस फॉर्मेट पर फॉर्मेट पर लिख सकते हो कि नहीं। अच्छा, इज इक्वल टू होता क्या है, तो n a n minus one है ना, एन एन कितना है, दो है, तो टू इंटू है ना, two into two n minus one है ना। देखिए यहाँ पे थोड़ा हमने गलत लिख दिया, इसको हम फ्रेश लिख के आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो जब भी आपको इस तरह का फॉर्मेट मिले, यानी x to the power n minus, ठीक है, x to the power n minus a to the power n upon x minus a के फॉर्म पे मिले, आपको ये रिजल्ट याद रख लेना है, n a n minus one, फिर से n a n minus one. तो यहाँ पे चार को है ना, फोर को आप कितना लिख सकते हो, फोर को आप लिख सकते हो टू का स्क्वायर लिख सकते हो कि नहीं, फोर को टू का स्क्वायर लिख सकते हो, ठीक है। ये देखो ये क्या हो गया आपका, ये हो गया एन है ना, ये क्या हो गया एन, तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी टू, ये हो गया ए, ए की वैल्यू कितनी तो भैया टू है ना। अब ये फॉर्मूला क्या है, n a n minus one, तो एन डाल दो ए डाल दो, ए कितना है तो टू है, ठीक है ना। फिर टू माइनस वन यानी कितना भैया, टू इंटू टू यानी कितना फोर, टू इंटू टू यानी कितना फोर, ठीक है। तो आप इस फॉर्मूला का यूज इस तरह के प्रॉब्लम्स पर आप डायरेक्टली कर सकते हो, ठीक है ना। अच्छा, अगर मान लो कि ये आपको समझ नहीं आया, मान लेते हैं ऐसा कि भैया ये आपको तरीका पसंद नहीं आया, ठीक है, तो कुछ नहीं करना, देख लेना कि क्या भैया ये जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे है कि नहीं। जो भी वैल्यू यहाँ पे डालना, देख लेना कि क्या ये जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे है कि नहीं, तो हंड्रेड परसेंट ये जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे है, है कि नहीं है। अच्छा, जब जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे है तो कुछ नहीं करना, ऊपर भी डिफ्रेंशिएट कर देना, यानी न्यूमरेटर को भी डिफ्रेंशिएट कर देना और डेनोमिनेटर को भी डिफ्रेंशिएट कर देना, ठीक है। अब देखो, अब इसको डिफ्रेंशिएट करोगे यानी एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या मिलेगा टू एक्स, फोर को डिफ्रेंशिएट करोगे तो मिलेगा जीरो, ठीक है ना। अब डेनोमिनेटर एक्स को डिफ्रेंशिएट करोगे तो वन, टू का जीरो, तो टू एक्स बाई वन आ गया। अब सिंपली वैल्यू डाल दो, टू इंटू क्या भैया टू, रिजल्ट आ गया फोर। अगर आपको ना समझ आए तो देख लेना भैया क्या जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे है, तो ऊपर भी डिफ्रेंशिएट कर देना, नीचे भी डिफ्रेंशिएट कर देना, है ना, यानी न्यूमरेटर में भी डिफ्रेंशिएट कर देना और डेनोमिनेटर में भी डिफ्रेंशिएट कर देना, वैल्यू डाल देना, आपको डायरेक्टली रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए, ये जो रूल होता है ना, इसी को बोलते हैं एल हॉस्पिटल रूल, ठीक है। लेकिन हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल में, एकदम एल हॉस्पिटल रूल को डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। बहुत सारे रूल है, जैसे कॉची रूल है, सैंडविच रूल है, ठीक है, हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए कुछ और क्वेश्चंस देखते हैं, ठीक है। यहां तक तो हो गया होगा आइडिया। चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपके पास एक एक्सप्रेशन है, ठीक है, और इसका हमको क्या करना है, लिमिट कैलकुलेट करना है, यानी इसका हमको क्लोजेस्ट वैल्यू कैलकुलेट करना है कितने पर, तो भैया पांच पर। तो y at पांच, because पांच पर ये फंक्शन जो है वो क्या हो जाएगा, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ जाएगा। देख लो रख के आप, x की वैल्यू पांच रखो, x की वैल्यू जहां जहां है x वहां पर रख दो पांच, तो पांच का क्यूब यहां पर रखोगे, पांच का क्यूब एक पच्चीस, एक पच्चीस माइनस एक पच्चीस, आ रही बात समझ। यहाँ पे देखो पांच का स्क्वायर पच्चीस, है ना, माइनस सात इंटू पांच, यहाँ पे हो गया थर्टी, सॉरी ये कितना हो गया थर्टी फाइव हो गया, और प्लस दस है, है ना। तो यहाँ भी ओवरऑल कितना आ गया, यानी यहाँ भी देखोगे तो जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे आ गया, और जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे यानी I F indeterminate form पे आ गया, एकदम क्लियर है ना। अच्छा, जब इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ जाएगा तो क्या करोगे, डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाओगे। अब जैसे लाओ, फैक्टराइज करके लाओ, रेशनलाइज करके लाओ, जो तरीका अपनाना चाहो बस लेके आ जाओ कैसे भी करके। तो यहाँ पे देखिए फैक्टराइज किया गया है इसको, है ना, यहाँ पे इसको फैक्टराइज किया गया है, A cube minus B cube के फॉर्मेट पर तोड़ा गया है, और आपको A cube minus B cube का फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं पता तो यहाँ लिख देते हैं A cube minus B cube क्या होता है भैया, तो ए माइनस बी, है ना, ए स्क्वायर, ठीक है ना, A square plus A B plus what B square. तो यहाँ पे उसको तोड़ दिया गया। अब देखो, अब ये जो है किस फॉर्म पे आ गया, डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ गया। आज जब डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ गया तो वैल्यू डालो, सिंपल सिंपल वैल्यू डालो, आपको आपका रिजल्ट मिल जाएगा। यानी रिजल्ट मिलने का मतलब आपको उस फंक्शन का लिमिट मिल जाएगा, लेकिन कितने पर, तो एट फाइव, ठीक है ना, एकदम क्लियर है ना। चलिए कुछ और क्वेश्चंस लेते हैं, ठीक है। यहां तक तो उम्मीद आपको समझ आ गया होगा। चलिए यहाँ पे एक फंक्शन गिवन है, यहाँ पे एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, है ना। इसका हमने क्या करना है, लीम कैलकुलेट करना है, कितने पर, तो at x equal to three पर, ठीक है ना, at x equal to three पर कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो कि क्या भैया ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है कि डिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, सबसे पहले ये आपको देख लेना होगा, है ना। अब देखो ध्यान से, अब सबसे पहले इसको क्या करो, इसको फैक्टराइज करोगे, है ना, फैक्टराइज करोगे तो ये देखो पोर्शन, ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले आप एलसीएम ले लेना, है ना, एलसीएम लेने आता होगा, अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं। चलो यहाँ पे देखो एक्स स्क्वायर माइनस नाइन है कि नहीं, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस नाइन हो जाएगा, ठीक है। फिर क्रॉस कर दो इन दोनों को, यानी वन में एक्स माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स माइनस थ्री आएगा, फिर इस वन में एक्स प्लस थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो <clears throat> एक्स प्लस थ्री आएगा। ये कैंसिल हो गया, ये तीन और तीन कैंसिल, कितना बचा, टू एक्स बचा, है ना, यानी ये मिल गया आपको। यानी ये तो भैया ऑलरेडी किस फॉर्म पे है, ये डिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, तो कुछ नहीं करो, वैल्यू डाल दो, यानी two into three, then you get how much भैया, सिक्स, ठीक है ना। तो उम्मीद आपको ये भी समझ आ गया होगा। चलिए कुछ और क्वेश्चन देखा जाए तो टारगेट सिंपल सा है आपका, ठीक है। टारगेट क्या है कि भैया इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है तो डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाओ, ठीक है, वैल्यू डाल दो। अगर ऑलरेडी डिटर्मिनेंट फॉर्म पे है तो, तो कुछ सोचना ही नहीं है, ठीक है, डायरेक्टली वैल्यू डाल दो। चलो कुछ और क्वेश्चन, जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपके पास एक फंक्शन है, तो यहाँ पे देख लो रूट है तो ऑब्वियस है कि भैया आपको रेशनलाइज करना पड़ेगा, ठीक है, रेशनलाइज करना पड़ेगा। रेशनलाइज करके, क्योंकि अभी ये किस फॉर्म पे है, अभी ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, है ना, अभी जो है ये किस फॉर्म पे है, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है। क्या करोगे, डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाओगे, है ना, डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाओगे। कैसे लाओगे डिटर्मिनेंट फॉर्म पे, तो भैया एक ही तरीका है, रेशनलाइज करोगे। क्यों रेशनलाइज करोगे, क्योंकि आपको पता है कि भैया यहाँ पे रूट है, तो रेशनलाइज करोगे, रेशनलाइज करोगे तो किस फॉर्म पे आ जाएगा, डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ जाएगा। फिर वैल्यू पुट करोगे, आपको आपका रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे हम कैलकुलेशन पर नहीं जा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं कि आपको कैलकुलेशन आता होगा, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है कि आपको दो दो बार दो दो बार रेशनलाइज करना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि देखिए यहाँ भी रूट है और यहाँ भी रूट है, that is why यहाँ पे आपको दो दो बार क्या करना पड़ेगा, रेशनलाइज करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं कि आपको बेसिक कैलकुलेशन आता है, ठीक है। अगर फिर भी नहीं आता तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे सॉल्व किया गया है, ठीक है, क्योंकि अगर हम डेरिवेशन, सॉरी not derivation, अगर हम सॉल्यूशन बताने लगे तो काफी टाइम लग जाएगा, ठीक है, तो आप खुद से सॉल्व कर लेना, ठीक है। चलिए यहाँ पे एक क्वेश्चन है, है ना, यहाँ तक तो उम्मीद आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ भी किस फॉर्म पे है ये, तो यहाँ पे देख लो भैया किस फॉर्म पे है, तो एक रख के देखो तो तीन और एक चार, यानी दो निकल गया, माइनस पांच में से एक गया चार, यहाँ भी दो निकल गया, और यहाँ भी क्या है भैया एक माइनस एक, यानी जीरो बाई जीरो के फॉर्म पे है, यानी ये भी आपका इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है। तो एक ही तरीका है, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है तो इसको डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लेके आओ। कैसे लाओगे पता है, क्योंकि रूट है तो रेशनलाइज करना ही पड़ेगा। रेशनलाइज करोगे, सॉल्व करोगे, आपको आपका रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सब बेसिक ट्रिक्स है, ठीक है, उम्मीद आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है, और आपने ट्राई भी करने हैं, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ी देर पहले हमने आपको एक फॉर्मेट बताया था, ठीक है, ये वाला फॉर्मेट, ठीक है, ये वाला फॉर्मेट याद रखिएगा, that is lim x tends to a x to the power n minus a minus a to the power n upon x minus a क्या होता है, तो n a n minus one होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक क्वेश्चन गिवन है, है ना, और यहाँ पे x to the power five minus a to the power five upon x minus a is equal to दे दिया है, कितना दे दिया है भैया, तो चार सौ पांच, है ना। अच्छा इस फॉर्मेट का रिजल्ट आपको पता है कितना होता है, तो n a n minus one होता है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया n a n minus one, ठीक है। देखिए यहाँ पे फिर से लिख देते हैं, x to the power five है minus a to the power five है अपॉन क्या है, x माइनस ए है, है ना, अपॉन क्या है, तो अपॉन x माइनस क्या है, ए है। तो आपको पता है कि भैया ये n है, है ना, ये क्या है, n है, तो n की वैल्यू कितनी है, लिख दो पांच, a तो भैया a है ना, तो a की वैल्यू तो a ही है, ठीक है। और ये हो गया, सिंपल इसको सॉल्व कर दोगे तो यहां से आपको a मिल जाएगा। तो यहाँ पे a to the power four कितना निकल गया, 81, और 81 को आप कितना लिख सकते हो, लिख सकते हो क्या, 3 टू द पावर फोर. तो इस प्रकार से आपको a की वैल्यू मिल जाएगी। तो a की वैल्यू कितनी मिल गई, 3 मिल गई, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद आपको यह भी समझ आ गया होगा।
ठीक है ना। यहां तक अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा Limit Of A Function क्या होता है, LHL क्या होता है, RHL क्या होता है, ठीक है, कब लिमिट निकलेगा कब नहीं निकलेगा, ठीक है, इन सब चीज का आइडिया हो गया होगा, कैसे सॉल्व किया जाता है इसका भी आइडिया हो गया होगा, ठीक है। और हम कब से बोल रहे हैं इनडिटर्मिनेंट फॉर्म, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपके सामने इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स हैं, ठीक है, और इन इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स को आपको याद रख लेना है, ठीक है। पहला क्या होता है भैया, तो जीरो बाई जीरो, दूसरा क्या होता है तो इनफाइनाइट बाई इनफाइनाइट, तीसरा क्या होता है तो जीरो इंटू इन्फिनिटी, चौथा तो इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, पांचवा तो infinity to the power zero, फिर zero to the power zero, फिर one to the power infinity. अब काउंट कर लो कितना हुआ, तो ये हो गया एक, है ना, ये हो गया दो, ये हो गया तीन, ये चार हो गया, ये पांच हो गया, ये छह हो गया, और ये कितना हो गया सात। यानी मेनली देखिए और बहुत सारे इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स होते हैं, ठीक है, लेकिन आपको मेनली ये सात, ठीक है, केवल सात इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स याद रखने हैं, ठीक है, क्योंकि बाकी के जो इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स है इन्हीं सात को डिराइव करके बनाए गए हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रख लेने हैं कि भैया इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स कितने होते हैं, तो याद रखिएगा सात होते हैं, ठीक है, सेवन होते हैं। एकदम क्लियर है ना यहाँ तक, ठीक है ना। अच्छा, और यहाँ पे कुछ बेसिक रिजल्ट्स हैं, याद रखिएगा। क्या है भैया बेसिक रिजल्ट्स, ठीक है, इन सब का यूज पड़ेगा, ठीक है, और ये सब हम लोग अगले क्लास में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इनफाइनाइट प्लस इनफाइनाइट <clears throat> क्या होगा, तो इनफाइनाइट होगा, इनफाइनाइट इंटू इनफाइनाइट तो इनफाइनाइट होगा, ए अपॉन इनफाइनाइट जीरो, लेकिन कब, जब ए आपका फाइनाइट होगा, a upon zero not defined, ये तो आपने पढ़ा भी होगा, है ना। अच्छा, यहाँ पे पढ़िए, zero does not mean exact zero, है ना, but represent a value approaching towards zero similarly to one and infinity, ठीक है ना। तो ये सब बेसिक पॉइंट्स है, <clears throat> ये सब बेसिक पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपको बताने हैं कि भैया क्या इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स पे है कि नहीं है, ठीक है। और इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स हमने यहाँ पे आपको बताया कि भैया सात होते हैं, ठीक है। और सबसे फेमस, सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको बार बार मिलेगा ये दोनों मिलेंगे, है ना। कौन कौन सा मिलेगा, जीरो बाई जीरो और इनफाइनाइट बाई इनफाइनाइट, ठीक है, ये दोनों इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स आपको बार बार मिलेंगे, ठीक है। तो उम्मीद है आपको यहां तक तो समझ आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं कुछ क्वेश्चंस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्वेश्चन है भैया, तो यहाँ पे पूछा गया है कि भैया कौन कौन से लिमिट, कौन कौन से लिमिट जो है वो इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स पे है। पूछा गया है आपसे कि भैया कौन कौन से लिमिट जो है वो इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, ठीक है। तो इसको देखो, सबसे पहला ये देखो, lim x tend to zero one upon x, तो यहाँ पे अगर x की वैल्यू जीरो डालोगे तो क्या हो गया वन अपॉन जीरो, तो भैया वन अपॉन जीरो तो अभी तक कुछ है ही नहीं ऐसा, है ना, जीरो अपॉन जीरो है, तो ये क्या इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है, तो नहीं भैया ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे नहीं है, ठीक है। देख लो एक बार, क्या यहाँ पे वन अपॉन जीरो कहीं आपको दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो नहीं दिख रहा है तो भैया ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे नहीं है।
इसको चेक करो, ठीक है, तो यहाँ पे जीरो पुट करोगे तो देखो यहाँ पे क्या हो गया, one minus zero upon one minus zero का स्क्वायर, है ना, यहाँ पे क्या हो गया तो वन माइनस जीरो, ठीक है, देखिए यहाँ पे मिसप्रिंट है, यहाँ पे आपका वन होगा, ठीक है, यहाँ पे जो है आपका क्या होगा वन होगा, यहाँ पे जीरो नहीं होगा, यहाँ पे वन होगा, ठीक है, क्योंकि वन होगा तभी ये आपका जीरो बाई जीरो के फॉर्मेट पर आएगा, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा वन होगा, ठीक है। अब देख लीजिए, अब ये जीरो बाई जीरो के फॉर्मेट पर आ गया है ना, यानी ये क्या हो गया आपका इनडिटर्मिनेंट फॉर्म के फॉर्म पर है, ठीक है। उसी प्रकार से इसको देखो तो अगर आप जीरो पुट करोगे तो साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, जीरो अपॉन जीरो, यानी ये भी किस फॉर्म पे है, इनडिटर्मिनेंट के फॉर्म पे है, ठीक है। ठीक उसी प्रकार से ये भी किस फॉर्म पे आएगा तो इनडिटर्मिनेंट के फॉर्म पर आएगा, ठीक है ना। तो ये सब बेसिक रिजल्ट्स आपको ध्यान में रखने हैं कि भैया कौन सा इनडिटर्मिनेंट फॉर्म होता है और कौन कौन से लिमिट इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है। तो अगर इनडिटर्मिनेंट फॉर्म पे है तो उनको डिटर्मिनेंट फॉर्म पे कन्वर्ट करना है, ठीक है। अब उसके लिए जो जो आपको रूल अप्लाई करना पड़े वो रूल आप अप्लाई कर लोगे, ठीक है ना। जो आपको रूल मिले वो आप अप्लाई करोगे। आपको अगर फैक्टराइज करने को लगे तो फैक्टराइज करोगे, अगर आपको रेशनलाइज करने को लगे या आपको डबल रेशनलाइजेशन भी करना पड़े, आप सब्स्टिट्यूट करके स्टैंडर्ड लिमिट का यूज करके एक्सपेंशन, देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है एक्सपेंशन, ठीक है। तो कुछ फंक्शंस का आपको एक्सपेंशन भी जानना पड़ेगा, ठीक है। कुछ फंक्शन जैसे साइन एक्स का एक्सपेंशन क्या होता है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन का एक्सपेंशन क्या होता है, ठीक है। तो आपको जो मेथड सही लगे, ठीक है, लेकिन टारगेट एक ही है। टारगेट क्या है भैया, आपको आईएफ से डीएफ में लाना है, आपको इनडिटर्मिनेंट फॉर्म से आपको डिटर्मिनेंट फॉर्म पे लाना है। जैसे ही डिटर्मिनेंट फॉर्म पे आ जाए आप वैल्यू पुट करो, है ना, आप क्या करो वैल्यू पुट करो, और वैल्यू पुट करोगे आपको उस फंक्शन की लिमिट प्राप्त हो जाएगी, यानी उस फंक्शन की क्लोजेस्ट वैल्यू आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। एकदम क्लियर है ना अच्छे तरीके से। फैक्टराइजेशन मेथड आपको आता होगा, फैक्टराइज करने आपको आता होगा, रेशनलाइज करने, डबल रेशनलाइजेशन, ये सब तो आपको आता होगा। टारगेट एक ही है, टारगेट क्या है कि भैया सिंपल इनडिटर्मिनेंसी को रिमूव करना, एक ही टारगेट है, इनडिटर्मिनेंट को रिमूव करना, इनडिटर्मिनेंसी को रिमूव करना, बस यही टारगेट है, ठीक है ना। अब जैसे करो आपको जो पसंद आए, ठीक है, उस तरीके से आप करो, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस है, ठीक है, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, तो ये क्वेश्चंस आपने खुद से ट्राई करने हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस को आपने खुद से ट्राई करने हैं। यहाँ पे इन तीनों का आंसर भी गिवन है, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपने खुद से ट्राई करने हैं, ठीक है। यहां तक तो क्लियर हो गया होगा ना अच्छे तरीके से। चलिए।